Hello everyone, welcome to TACHYONIC ZEST. Next हम पढ़ेंगे part 3 of chapter 1 shapes. तो अगर आप लोग हमारे चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और जो नोटिफिकेशन आइकॉन है उस पर भी क्लिक करो। अभी तक हमने Part 1 और Part 2 कवर कर लिया है, तो अगर आप लोगों ने वो दोनों पार्ट्स नहीं पढ़े हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके उन पार्ट्स को पढ़ सकते हो। तो यहाँ हम पढ़ेंगे about shapes, different types of shapes. तो सबसे पहला एक्टिविटी है match the shapes of same sizes. तो यहाँ पर जो Shapes है सेम साइज के, उन Shapes को हमें मैच करना है। तो साइज का मतलब होता है आकार। तो जो Shapes एक जैसे आकार के हैं या एक जैसे बड़े या छोटे हैं, तो उन सारे Shapes को हमें मैच करना है। तो यहाँ पर जो Shapes एक जैसे आकार के हैं या एक जैसे माप के हैं, तो उन सारे Shapes को हमें मैच करना है। तो स्टूडेंट्स, इस शेप को हम क्या कहते हैं? अगर कोई इस तरह का शेप हो जहाँ पर इस तरह के तीन स्ट्रेट लाइंस आपस में मिलते हों तो उसको हम कहते हैं ट्रायंगल। तो ये जितने भी सारे Shapes हैं यहाँ पर वो सारे ट्रायंगल्स हैं। T R I A N G L E triangle. तो इन Shapes को कहते हैं ट्रायंगल्स। लेकिन इनमें भी कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं। तो जो Shapes एक जैसे हैं उनको हमें मैच करना है। जैसे यहाँ पर एक उन्होंने मैच कर रखा। तो स्टूडेंट्स, इस वाले शेप को हम कौन से शेप से मैच करें? तो कौन सा शेप है जो इसके आकार का है या इसके माप का है? तो वो है ये वाला शेप। अगर आप इस शेप को देखो तो ये इसके जितना ही बड़ा है, तो हम इसे इस वाले शेप के साथ मैच कर देते हैं। नेक्स्ट अगर हम इस वाले शेप को देखें तो आप बताओ कौन सा शेप है जो इसके जैसा है या इसके जितना बड़ा है? क्या ये वाला शेप है? नहीं। क्या ये वाला शेप है? नहीं। तो कौन सा शेप है? तो ये शेप। अगर आप इन दोनों Shapes को देखो तो दोनों ही साइज में एक जैसे हैं या एक जैसे माप के हैं, तो इन दोनों को मैच करेंगे। अगर हम इस वाले शेप को देखें तो कौन सा शेप है जो इसकी तरह है? तो वो है ये शेप। तो इसे हम इसके साथ मैच करेंगे। और फाइनली अगर इस शेप को देखें तो इसे कौन से शेप के साथ मैच करेंगे? इस वाले शेप के साथ। तो इसे हम इस तरह से मैच कर देते हैं। तो स्टूडेंट्स, इन शेप में से आप बताओ कौन सा शेप है जो सबसे बड़ा है और कौन सा शेप है जो सबसे छोटा है? तो देख करके आप मुझे बताओ, इस लाइन में बताओ कौन सा शेप है जो सबसे बड़ा है और कौन सा शेप सबसे छोटा है। तो सबसे बड़ा कौन सा है? ये शेप।
तो हम देख के ही पता कर सकते हैं कि ये शेप इनमें से सबसे बड़ा है और कौन सा शेप है जो सबसे छोटा है इनमें से, तो ये जो शेप है ये सबसे छोटा है इन सब में। Next is match the same shapes. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो shapes सेम है मतलब समान है, उन shapes को मैच करना है। तो यहाँ पर अलग-अलग तरह के shapes हैं, कुछ Circles हैं, कुछ Triangles हैं, कुछ Rectangles हैं। तो इन shapes के बारे में हम आगे वीडियोस में पढ़ेंगे, लेकिन अलग-अलग तरह के shapes हैं। तो जो shapes एक जैसे हैं या एक समान है उन shapes को हमें यहाँ पर मैच करना है। जैसे अगर आप इस वाले शेप को देखो तो इसे हम कौन से शेप से मैच करें इधर, तो कौन सा शेप है जो इसकी तरह दिखता है, तो वो है ये शेप। तो इसीलिए इस शेप को इससे मैच कर देते हैं। नेक्स्ट अगर हम इस वाले शेप को देखें तो यहाँ देख करके आप बताओ कौन सा शेप है जो इसकी तरह है या इसके समान है, तो वो है ये शेप। तो इसे हम इसके साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट ये क्या है, तो ये है एक ट्रायंगल, मैंने अभी आपको बताया था। तो इधर कौन सा शेप है जो ट्रायंगल है, वो है ये। तो इस शेप को इससे मैच कर देंगे। नेक्स्ट ये जो शेप है इसे उन्होंने इसके साथ मैच कर दिया है। नेक्स्ट अगर हम इस वाले शेप को देखें तो कौन सा शेप है जो इसकी तरह है, तो वो है ये शेप। तो इसे हम मैच कर देंगे इससे। और फाइनली है ये शेप। तो आप बताओ स्टूडेंट्स कौन सा शेप है जो इसके जैसा है, तो वो है ये शेप। तो इसे हम मैच कर देंगे इससे। Next is colour the smallest shape. तो स्टूडेंट्स जो शेप सबसे स्मॉल है या सबसे छोटा है उस शेप को आपको कलर करना है। तो जैसे यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन को उन्होंने कर दिया है एज एन एग्जाम्पल, जैसे इन तीनों में सबसे छोटा कौन सा शेप है, तो ये शेप है, हम देख सकते हैं। तो इसे उन्होंने कलर कर दिया है। तो मैं यहाँ पर टिक करूँगा, बट आप इसको कलर कर लेना एज आ होमवर्क। जैसे अगर हम इस क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पर भी तीन shapes हैं, तो जो सबसे छोटा है इन तीनों में उसको हमें कलर करना है। तो आप बताओ कौन सा शेप इन तीनों में सबसे छोटा है, ये शेप। तो इसे मैं टिक कर देता हूँ, इसे आप अपने फेवरेट कलर से कलर कर लेना एज आ होमवर्क। और इन तीनों में सबसे बड़ा शेप कौन सा है स्टूडेंट्स आप बताओ, तो ये शेप है सबसे बड़ा इन तीनों में, तो इसे हम कहेंगे बिगेस्ट शेप और ये है स्मॉलेस्ट शेप। अगर मैं इन तीन shapes की बात करूं तो ये क्या है, ट्रायंगल। मैंने आपको बताया था इन shapes को क्या कहते हैं, Triangles. तो इन तीनों में सबसे छोटा कौन सा है आप बताओ, तो वो है ये ट्रायंगल। तो इसको आप कलर कर लेना। नेक्स्ट अगर मैं इन तीन shapes को देखूं तो इन तीनों में सबसे छोटा शेप कौन सा है स्टूडेंट्स, वो है ये शेप। तो इसे भी आप अपने फेवरेट कलर से कलर कर लेना।
Next is join the similar shapes. तो स्टूडेंट्स सिमिलर का क्या मतलब है? समान या एक जैसा आकृति का। तो यहाँ पर जो Shapes एक समान है उन Shapes को हमें ज्वाइन करना है यूजिंग अ लाइन। तो चलिए इस एक्टिविटी को करते हैं। सबसे पहले अगर हम इस वाले शेप को देखें तो आप बताओ कौन सा शेप है जो इसके जैसा है या इसके समान है, तो वो है ये शेप। तो इसीलिए इसे हम इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट अगर इस वाले शेप को देखें तो कौन सा शेप इससे मिलता जुलता है, वो है ये शेप, तो उन्होंने ऑलरेडी मैच कर दिया है। नेक्स्ट अगर हम इस वाले शेप को देखें तो कौन सा शेप है जो इसके समान है, वो है ये शेप, तो इसे भी हम इसके साथ मैच कर देते हैं। नेक्स्ट अगर हम इस शेप को देखें तो यहाँ पर कौन सा शेप है जो इसके जैसा है या इसके समान है, वो है ये शेप, तो इसे हम इसके साथ मैच कर देंगे। Next is colour these kind of shapes with green, these kind of shapes with red and these kind of shapes with blue. मतलब जो Shapes इस तरह के आकार के हैं उनको green कलर से कलर करो, जो Shapes इस तरह के आकार के हैं उनको रेड कलर से कलर करो, और जो इस तरह के आकार के हैं उनको blue कलर से कलर करो। तो स्टूडेंट्स हायर क्लासेस में हम और अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए मैं आपको बता देता हूँ, इस तरह के Shapes को हम कहते हैं ट्रायंगल, इस तरह के Shapes को हम कहते हैं सर्कल, और इस तरह के Shapes को हम कहते हैं रेक्टेंगल। तो जितने भी सारे Triangles हैं यहाँ पर उनको green कलर से कलर करो, जितने भी सारे Circles हैं उनको रेड कलर से, और जितने भी सारे Rectangles हैं उनको blue कलर से। तो इसको आप कलर कर लेना एज अ होमवर्क, लेकिन अभी हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं साथ में कि कौन-कौन से Shapes हैं यहाँ पर जो Triangles हैं, और फिर उनको आप green कलर से कलर कर लेना। तो आप बताओ कौन-कौन से Shapes हैं जो इस तरह दिखते हैं या Triangles हैं। तो आप बताओ मुझे। सबसे पहले ये जो शेप है आप देख सकते हो ये इसके जैसा है, तो इसको आप green कलर से कलर करोगे। ये क्या है? ये है एक ट्रायंगल। तो यहाँ पर मैं green कलर से मार्क कर दे रहा हूँ, लेकिन आपको इसे पूरा कलर करना है विथ green कलर। तो और क्या-क्या Triangles हैं यहाँ पर स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो ये शेप है ट्रायंगल। नेक्स्ट यहाँ पर भी जो शेप है वो इसके जैसा दिखता है, तो ये भी है ट्रायंगल, ये भी है ट्रायंगल, ये भी है ट्रायंगल। नेक्स्ट और क्या-क्या Triangles है यहाँ पर, तो एक ये शेप आप देखो, ये बिल्कुल इसके जैसा दिखता है, तो ये है एक ट्रायंगल। सिमिलरली ये है एक ट्रायंगल, ये है एक ट्रायंगल, ये है ट्रायंगल, ये और ये, ये दोनों भी हैं Triangles.
तो ये सारे हैं ट्रायंगल्स, मतलब ये सारे shapes इस शेप से मिलते हैं। तो इन सारे shapes को आप कलर कर लेना विथ green कलर। नेक्स्ट हम कलर करेंगे Circles with Red, मतलब जो इस तरह के Shapes हैं उन सारे Shapes को हम रेड कलर से कलर करेंगे। तो स्टूडेंट्स आप बताओ कौन-कौन से Shapes हैं यहाँ पर जो सर्कुलर हैं या इसके जैसे दिखते हैं। तो सबसे पहले ये एक शेप है, तो इसे आप कलर कर लेना विथ रेड कलर। और क्या-क्या Circles हैं, तो यहाँ पर है एक सर्कल, ये है एक सर्कल, ये है एक सर्कल। और क्या-क्या Circles हैं यहाँ पर, तो अगर आप इन फ्लावर्स को देखो तो यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे Circles हैं, जैसे ये, ये, ये सारे सर्कल है, ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, ये, ये, ये सारे Circles हैं। सिमिलरली इस फ्लावर में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी बहुत सारे छोटे-छोटे Circles हैं। इन सारे सर्कल को आपको कलर करना है विथ रेड कलर। सिमिलरली इस फ्लावर में भी आपको सारे Circles को कवर करना है विथ रेड कलर। तो ये सारे Shapes सर्कुलर हैं, मतलब इस शेप जैसे दिखते हैं। तो इन सारे Shapes को आप प्लीज कलर कर लेना विथ रेड कलर। नेक्स्ट अगर मैं इस वाले शेप की बात करूं तो इस शेप को हम क्या कहते हैं, रेक्टेंगल। तो जितने भी सारे Shapes हैं जो इसके जैसे दिखते हैं उनको हमें कलर करना है विथ blue कलर। तो स्टूडेंट्स जल्दी से आप मुझे बताओ कौन-कौन से Shapes हैं यहाँ पर विच आर रेक्टेंगुलर। तो सबसे पहले ये एक रेक्टेंगल है, आप देखो ये शेप इसके जैसा दिखता है। उसके बाद अगर आप इस वाले शेप को देखो, इस घर के डोर की देखो, को देखो तो दिस इज ऑल्सो रेक्टेंगुलर। फिर अगर आप इस शेप को देखो तो ये शेप भी इसके जैसा दिखता है, तो ये भी है एक रेक्टेंगल। सिमिलरली ये, ये और ये, ये तीनों Shapes हैं रेक्टेंगल्स। और कौन-कौन से Shapes हैं स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर एक शेप है विच इज़ अ रेक्टेंगल, यहाँ पर एक शेप है विच इज़ अ रेक्टेंगल। अगर आप इस शेप को देखो तो this shape is also a rectangle. और अगर आप इस शेप को देखो जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, दिस इज ऑल्सो अ रेक्टेंगल। तो इसे भी आप कलर कर लेना विथ blue कलर। सेम यहाँ पर अगर आप देखो तो ये है एक रेक्टेंगल, ये है एक रेक्टेंगल और ये है एक रेक्टेंगल। तो यहाँ पर भी तीन रेक्टेंगल्स हैं। क्या कुछ छूट रहा है स्टूडेंट्स, क्या हम कुछ मिस कर रहे हैं यहाँ पर? क्या और कोई शेप है विच इज़ रेक्टेंगुलर इन शेप या फिर इसके जैसा दिखता हो? तो यहाँ पर कुछ फ्लावर्स हैं, उनके जो स्टेम्स हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ Shapes हैं विच आर रेक्टेंगुलर, जैसे ये शेप, तो इसको आप कलर करना विथ blue कलर, फिर ये शेप और ये शेप, तो ये तीन भी हैं रेक्टेंगुलर इन शेप, तो इनको भी आप कलर करना विथ blue कलर। अगर मैंने कुछ मिस कर दिया तो उसको आप प्लीज़ खुद से कंप्लीट कर लेना। नेक्स्ट यहाँ पर एक और एक्टिविटी है स्टूडेंट्स, तो मैं सबसे पहले आपको एनकरेज करूँगा कि आप इस एक्टिविटी को खुद से करो। अभी मैं रेफरेंस के लिए आपके साथ आंसर डिस्कस करूँगा, लेकिन मैं इसीलिए होमवर्क्स देता हूँ ताकि आप खुद से प्रैक्टिस करो तो आप बेटर तरीके से सीख पाओगे। तो यहाँ पर भी तीन तरह के Shapes हैं। तो सबसे पहला जो शेप है वो क्या है? So this is a triangle. ये क्या है? सर्कल। और ये क्या है? रेक्टेंगल। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमें Triangles को कलर करना है विथ green कलर, Circles को कलर करना है विथ पिंक कलर और Rectangles को कलर करना है विथ येलो कलर। तो सबसे पहले Triangles को आइडेंटिफाई करते हैं। तो स्टूडेंट्स आप बताओ कौन-कौन से Shapes हैं यहाँ पर जो ट्रायंगुलर हैं या फिर इसके जैसे दिखते हैं, तो उन सारे Shapes को आइडेंटिफाई करते हैं। जैसे सबसे पहले अगर आप इस वाले शेप को देखो तो दिस इज अ ट्रायंगल, तो इसे आप कलर करोगे विथ green कलर। सिमिलरली अगर आप इस शेप को देखो so this is also a triangle. Similarly इस वाले शेप को देखो दिस इज अ ट्रायंगल। इस वाले शेप को अगर आप देखोगे तो दिस इज अ ट्रायंगल, तो इसे भी आपको कलर करना होगा विथ green कलर। और क्या-क्या Triangles हैं यहाँ पर, तो एक ये है ट्रायंगल, एक ये है ट्रायंगल, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसे आपको green कलर से कलर करना है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसे भी आपको green कलर से कलर करना है। तो नेक्स्ट यहाँ पर कुछ फिशेस और प्लांट्स हैं, तो यहाँ पर भी हम Triangles को आइडेंटिफाई करते हैं। तो आप बताओ कौन-कौन से Shapes हैं यहाँ पर विच आर Triangles. तो ये जो शेप है आप देख सकते हो दिस इज अ ट्रायंगल। सिमिलरली ये एक ट्रायंगल है, ये भी एक ट्रायंगल है। और क्या-क्या है, तो इस वाले फिश में भी यहाँ पर एक ट्रायंगल है, यहाँ पर एक ट्रायंगल है और यहाँ पर एक ट्रायंगल है। अगर हम इस प्लांट को देखें तो क्या यहाँ पर Triangles हैं, तो यहाँ पर भी कुछ Triangles हैं। जैसे क्या-क्या Triangles हैं, तो ये एक ट्रायंगल है छोटा सा यहाँ पर, और फिर ये एक ट्रायंगल है, ये आप देख सकते हो ये एक ट्रायंगल है। सिमिलरली ये एक ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है। तो इन सारे Shapes को आपको पूरा green कलर से कलर करना है। अगर पेरेंट्स भी ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आप अपने बच्चों को कहो कि वो इन सारे Shapes को green कलर से कलर करें। This is also a triangle, ये भी ट्रायंगल है। और यहाँ पर दो Triangles हैं, एक ट्रायंगल आप यहाँ देख सकते हो, यह है ट्रायंगल, और एक छोटा सा ट्रायंगल आप यहाँ देख सकते हो। So that is also a triangle. तो इतने सारे Triangles हैं इस प्लांट में। अगर मैं इस फिश की बात करूं तो यहाँ पर भी कुछ Triangles हैं, जैसे ये एक ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है।
और अगर इस प्लांट की बात करूँ तो सेम यहाँ पर भी बहुत सारे ट्रायंगल्स हैं, जैसे ये एक ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है, ये, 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 ये और ये, ये पांचों ट्रायंगल्स हैं। सिमिलरली ये एक ट्रायंगल है और यहाँ पर भी एक ट्रायंगल है। तो इतने सारे ट्रायंगल्स हैं इस डायग्राम में। Next is colour the circles with pink. तो जो सारे Shapes सर्कुलर हैं उनको हमें पिंक कलर से कलर करना है। तो सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं कौन-कौन से Circles हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले अगर आप इस फिश का जो फेस है वो देखो, so this is a circle, तो इसे आप कलर करोगे विथ पिंक कलर। सिमिलरली इस वाले फिश का भी जो फेस है वो सर्कुलर है। सिमिलरली ये फिश, तो ये तीन फिश के जो फेसेस हैं they are circular in shape, तो उनको आप कलर करोगे विथ पिंक कलर। और यहाँ पर कुछ बबल्स हैं जिसको हम हिंदी में कहते हैं बुलबुले, तो ये भी सर्कुलर है शेप में, मतलब इसके जैसे दिखते हैं, तो इनको भी आप कलर करोगे विथ पिंक कलर। तो इसको भी आप प्लीज़ कलर कर लेना, यहाँ पर तीन और यहाँ पर भी वन टू थ्री, तीन। तो यहाँ पर ये सारे Shapes हैं which are circular. Next is colour the rectangles with yellow colour. तो जितने भी सारे Shapes यहाँ पर रेक्टेंगुलर हैं उनको आपको कलर करना है विथ येलो कलर। तो सबसे पहले हम ढूंढ लेते हैं कौन-कौन से Shapes हैं विच आर रेक्टेंगुलर या फिर कौन-कौन से Shapes हैं जो इस तरह दिखते हैं। तो सबसे पहले तो ये शेप अगर आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखो तो दिस इज़ अ रेक्टेंगल, तो इसको आपको पूरा कलर करना है विथ येलो कलर। और क्या-क्या Rectangles हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे सो एक शेप है यहाँ पर, दिस शेप यहाँ से लेकर के यहाँ तक, दिस इज़ अ रेक्टेंगल। तो इस वाले शेप को आप कलर कर लेना विथ येलो कलर। अगर मैंने कुछ मिस कर दिया स्टूडेंट्स तो आप उन Shapes को अकॉर्डिंगली आइडेंटिफाई कर लेना और उसको कलर कर लेना with the respective colour. Next is make similar figures using the shape kit given at the back of this book. तो स्टूडेंट्स इस बुक के एंड में एक शेप किट दिया हुआ है, उसको आपको कट करना है और फिर इस तरह के कुछ Shapes बनाने हैं। जैसे यहाँ पर उन्होंने एक बटरफ्लाई बनाया है using the shape kit which is given at the back of your book, तो आप भी उसको यूज करके इस तरह के Shapes बनाओ। यहाँ पर हम एक और शेप देख सकते हैं जो उन्होंने बनाया है यूजिंग द शेप किट। तो ठीक है स्टूडेंट्स, ये था part 3 ऑफ chapter 1। यहाँ पर हमारा chapter 1 ख़त्म होता है। मैं आशा करता हूँ आपको सारी चीज़ें समझ आई। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। तो ठीक है स्टूडेंट्स, मिलते हैं Chapter 2 में। तब तक के लिए जितने भी सारे एक्टिविटीज़ हैं उनको कंप्लीट करो और बहुत खुश रहो। Thank you.